हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? तो आप देख सकते हैं मैं अभी भारत की सबसे गर्म इलाके में आ चुका हूँ। एंड अभी मैं इसको खटिया बोलते हैं, यहाँ सो रहा हूँ बिल्कुल एक छाँव में। ये घर है। एंड आप सोचोगे मई के समय में इतनी गर्मी में यहाँ क्या कर रहा है, तो यहाँ में भी हमारी कुछ फैमिलीज रहती है इस घर में। एंड ये खेत है बिल्कुल सामने से देखिए पूरा खेत सुनसान पड़ा है। और अभी यहाँ का टेम्परेचर बताऊँ तो 46 हो रहा है, बहुत गर्मी है। और समय अभी तीन बज रहे हैं। एंड सही बताऊँ तो यहाँ में अगर ऐसे व्यक्ति जो बहुत कम पानी पीते हैं, मतलब दिन में दो या एक गिलास, वो यहाँ आने के बाद 10-10 लीटर भी पानी पी सकते हैं। पता नहीं यहाँ में आपको बहुत प्यास लगेगी, खास करके मई या जून में आप आओ तो पता चलेगा, बहुत पानी पीना पड़ता है। एंड यहाँ में एक तरह का लू चल रहा है, मतलब गरम गरम भाप आ रहा है। एंड आप सोचोगे ये क्या पहन रखा है, तो यहाँ में ये सेफ्टी, आप लू से बचने के लिए इस तरह से आप कर सकते हैं। मतलब अभी हम जहाँ रहते हैं वहाँ में इतनी गर्मी बिल्कुल भी नहीं पड़ती है, वहाँ में लगभग 28-30 टेम्परेचर रहता है या 35 तक जाता है, लेकिन यहाँ में बहुत ज़्यादा जाता है। लेकिन कोई बात नहीं, एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है, कुछ अलग सा एक्सपीरियंस है, लेकिन सब लोग नहीं ले पाएंगे ऐसा एक्सपीरियंस। लेकिन थोड़ा सा खोल देता हूँ वीडियो के लिए, तो देख सकते हैं। तो आज से मैं आपको बता देता हूँ कि एक महीने तक शायद से मेरी रेलवे ब्लॉगिंग बहुत कम आएगी। मेरी कुछ आगे की वीडियो शूट की है वो तो आती रहेगी रेगुलर, लेकिन फ़िलहाल अभी कम आएगी। तो यहाँ में एक चीज़ अच्छा बता दूँ तो पसीना बिल्कुल भी नहीं आता है। यहाँ में एक गर्म हवा आती है, उससे बचने के लिए हमें ये ऐसा पहनने का, ऐसे पहन लेने का। और मतलब मैं कुछ ज़्यादा पहना हूँ, शायद यहाँ के लोकल लोग ना भी पहने, मतलब पहनते हैं, इस तरह से नहीं पहनते। कुछ थोड़ा सा मैं गमछा ले लिया हूँ एंड चश्मा इसलिए ले लिया हूँ क्योंकि आँखों को भी बचाना है। यहाँ में आपको फुल रेगिस्तान मिलेगा। ये तो तभी भी खेती वाला इलाका है तो थोड़ा सेफ़ है। और ये जैसलमेर बीकानेर से काफ़ी दूर है, मतलब 200-300 किलोमीटर दूर है। वहाँ की हालत तो और भी ख़तरनाक है क्योंकि वहाँ में तो इससे भी बड़े-बड़े टीले होते हैं, यहाँ में टीले नहीं है, लेकिन गर्मी काफ़ी है। आप सर्च करो Rajasthan में जे चूरू बोल के, तो आपको पता चलेगा वहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई रहता है। तो ये देख सकते हैं, ये क्या है देखिए, ये खाने का चीज़ है, लेकिन मेरे को नहीं खाना, ये गाय भैंस वगैरह खाती है। तो अभी इसको रेडी करना पड़ेगा। तो अभी थोड़ी-थोड़ी ब्लॉग भी बनेगी, बीच-बीच में रेलवे की भी वीडियो आएगी। कमेंट में बताना कि ब्लॉग सबसे अच्छी लगती है कि या रेलवे वाली वीडियो, जो आपकी पसंद है वही इस चैनल में आएगा।
सबसे बड़ी बात तो ये है कि आज पूरा दिन नींद आ रहा था, क्योंकि यहाँ में जो व्यक्ति कम सोते हैं ना, वो दिन में यहाँ में थोड़ा सा आलस हो जाएगा आपको। आपको काफ़ी नींद जैसा लगेगा, गर्म हवा है, कूलर के आगे आप सो सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसे खुले में सोना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। रात में छत में सो रहा था, ओपन, ये आसमान के नीचे में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फ़िलहाल यहाँ में ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको मैं धीरे धीरे बताऊंगा। रात का ब्लॉगिंग तो आ, और भी मस्त होने वाला है, क्योंकि वो एक्सपीरियंस तो आप घर बैठे ले सकते हैं कि कैसा लगता है। तो ये घर है, ये देख सकते हैं दरवाज़ा वगैरह। और यहाँ में ठीक थोड़ी दिन बाद में थोड़ी सी और अच्छे से घर बनेगी, वो भी वीडियो आएगी, आप चिंता मत करिए, वो भी ठीक ठाक एक वीडियो आएगी। तो वो हमारे अंकल है जो कि गाय को लेके आ रहे हैं। तो यहाँ में गाय वगैरह भी पीती है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि मेरा सबसे अच्छा मोटिव ये था कि यहाँ में जहाँ में पानी कम है वहाँ पानी का सुविधा भी किया जाए। यहाँ में हमने किया है, रोड के उस पार में भी किया है, जहाँ चिड़िया, गाय, भैंस आके पानी पी सकती है। मैं वो भी आपको दिखाता हूँ। तो भाई ये सब काम मैं करता हूँ तो लाइक तो बनता है, एक लाइक ज़रूर दिया करो, जिससे मुझे और मोटिव मिलता है। और डिसलाइक करते हो तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो, अपनी अपनी चॉइस होती है। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप तैयार रहिए। इस वीडियो में इतना ही।